सब्सकार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आरश टूटोरिल में यह हमारे क्लास फॉर्थ के एविएस के एंसी एर्टी नोट्स का लास्ट पार्ट पार्ट सिक्स है जिसमें हम अंतिम के पांचो पार्ट को पांचो चैप्टर्स को इंट्यूप करेंगे चैप्टर 23 से लेक किया है तो जल्दी से जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और आपको जो भी वीडियो इंग्लिस पैड़ागोजी एविस या फिर जो साइकोलोजी होती है उससे देखना है वो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके बहुत सारे वीडियो का लाब उठा सकते हैं तो शुरू करते ह चेपर 23 पोचम पल्ली आंध्रदेश में इस्तित है जहां बुनाई का काम होता है यानि की बहुत सारे बूनकर परिवार वहां पे रहते हैं पोचम पल्ली आंध्रदेश का एक स्थान है बूनकर शहर से धागे के लड़िया लाते हैं जिनको पानी में उबाल कर इसकी बना दी जाती है और फिर इनी गट्टी को करगे में लपेट कर बुनाए का काम शुरू किया जाता है करगे में कई प्रकार की अलग अलग टाइप की सुईयां होती है जो की अलग अलग डिजाइन करने में काम आती है पोचम पल्ली साड़िया दुनिया भर में बहुत ही प्र है अगला चैप्टर है चैप्टर 24 24 दूर देश की बात इसमें अबुधाबी की बात की गई है अबुधाबी से भारत आने में हवाई जहासे दो घंटे का समय लगता है चिटपन यानि की पिता का छोटा भाई यानि की चाचा और कुंजमा चाची जिनको मुल्यालम में कुं अबुधाबी से भारत आते हैं और हवाई जहासे आते हैं उनको दो घंटे का समय लगता है फिर वो बच्चा जो है सोचता है कि चिन्नई से कोच्ची ट्रेन से जाने में तो 12 घंटा लगता है ये भी गौर करने की बात है चिन्नई से कोच्ची ट्रेन से जाने में 12 घंटे आप पनी अेरिया है पूरा लेकिन केरला में वो लोग अभी धावी से केरल आय रहते हैं, तो केरला में बहुत हरियाली है, पानी ब्वलकme की lofty भी कमी नहीए, अभूदावी में जल्की बहुत कमी है वहाँ पैट्रोल आसानी से मिलता है, पैट्रोल सलक्ट से सस्ता मिलता है वहाँ पेट्रोल का एक बहुत बड़ा मतलब उत्पादक माना जाता है अबुधावी तो वहाँ पेट्रोल आसानी से उपलब दे लेकिन जल की बहुत कमी है वहाँ पे अबुधावी में अधिकतर खजूर के ही पेड़ पाये जाते हैं लेकिन इंडिया में देखिए आप हर तरीके के पेड़ पाये जाते हैं लेकिन अबुधावी में सिर्फ खजूर के ही पेड़ पाये जाते हैं अबुधावी के रुपयों को दिरहम कहा जाता है जैसे यहां कि लोगों को इसी वज़े से सूती कप्रा ही ज़्यादा पहनना होता है अगना चैप्टर है पार्ट पचीस चटपटी पहलिया इसमें सिफ और सिफ पहलिया है जो कि एक्जाम में मुझे ने लगता है कि पूछा जा सकता है तो इसको इंक्लूड नहीं किया गया है तो अब ह भारतिय सेना में डॉक्टर तता समुद्री जहाज पर काम करने वाली गिनी चुनी महिलाओं में से एक हैं यह पहली महिला है जिनोंने एक पूरी परेट का कमान समाला है अब परेट क्या होती है नीचे हम देख लेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं परेट में चार टुक समीर के जिलारा जौरी में स्थित है यह उन्योंने बताया कि जो यह समुद्र पे रहते हैं यह डॉक्टर इनको साफ सफाई की विवस्ता सब देखनी होती है सभी का चेक अप टाइम टू टाइम करना होता है सारी विवस्ताएं देखनी होती है और इनको सहयोग के लिए द तो इसी तरह वो अपनी बेटी को भी बहुत अच्छा मानते थे इसलिए उन्योंने यह प्रिजम टाइटिल अपनी बेटी को दिया अब हम अपनी लास्ट चैप्टर को देखते हैं क्लास फोर्थ के इसके बार एंसी ए आर्टी एविस का जो सारे चैप्टर से वो खत्म हो पुल लद्दाक में पाया जाता है अगर आप हमारे चैप्टर क्लास फिफ्ट के भी नोट्स देखना चाते हैं तो आप प्ले लिस्ट में जरूर जाएं और उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी हमारे वीडियो को देखने के लिए थाइंक यू तैंकि सो मच शेयर करना ना भूले लाइक करना भी ना भूले